नमस्कार, आइए सुनते हैं Gita Tattva Chintan का अगला अंक। जैसा कि आप सभी को विदित है, स्वामी आत्मानंद जी के प्रवचनों पर आधारित पुस्तक Gita Tattva Chintan से हम यह श्रृंखला प्रस्तुत कर रहे हैं। आज का विषय है पांडवों के विशिष्ट योद्धाओं के नाम तथा परिचय। महाराज बता रहे हैं कि कैसे दुर्योधन पांडवों की ओर के विशिष्ट योद्धाओं का वर्णन करता है। प्रथम अध्याय के चौथे, पांचवें और छठे श्लोक में दुर्योधन बताता है,
अत्र शूरा महेष्वासा भीमार्जुनसमा युधि। युयुधानो विराटश्च द्रुपदश्च महारथः। धृष्टकेतुश्चेकितानः काशीराजश्च वीर्यवान्। पुरुजित्कुन्तिभोजश्च शैव्यश्च नरपुङ्गवः। युधामन्युश्च विक्रान्त उत्तमौजाश्च वीर्यवान्। सौभद्रो द्रौपदेयाश्च सर्व एव महारथाः।
अर्थात इस सेना में युद्ध करने में भीम और अर्जुन के समान बड़े बड़े धनुर्धारी योद्धा हैं। युयुधान अर्थात सात्यकी, विराट और महारथी द्रुपद जैसे शूरवीर हैं। फिर धृष्टकेतु, चेकितान तथा बलवान पुरुजित, कुंती भोज और नरश्रेष्ठ शैव्य, पराक्रमी युधामन्यु, बलवान उत्तमौजा, सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु और द्रौपदी के पांचों पुत्र, ये सब के सब महारथी हैं। महाराज बता रहे हैं कि यहाँ शूरा महेश्वासा महारथः, ये तीन विशेषण सभी योद्धाओं के लिए समान रूप से प्रयुक्त हुए हैं। साथ ही साथ कुछ योद्धाओं की अलग से विशेषता बताई गई है। दुर्योधन इन विशेषणों के द्वारा आचार्य द्रोण पर यह प्रभाव डालना चाहता है कि पांडवों की सेना को हमारे सैन्य से किसी भांति कम शक्तिशाली न समझा जाए। दुर्योधन कहता है भीम और अर्जुन के समान। इससे ध्वनित होता है कि वह भीम और अर्जुन को महाबलशाली समझता था तथा पांडवों की ओर इन्हीं दोनों को प्रमुख योद्धा मानता था। भीम के जन्म के समय आकाशवाणी हुई थी कि यह कुमार समस्त बलवानों में श्रेष्ठ है। जन्म के दसवें दिन ये माता की गोद से एक शिलाखंड पर गिर पड़े और इनके शरीर की चोट से वह शिला चूर चूर हो गई। फिर कौरवों की सभा में जब द्रौपदी का अपमान हुआ तो भीमसेन ने ही दुशासन की छाती फाड़कर उसका रक्त पीने की भीषण प्रतिज्ञा की थी तथा दुर्योधन की जांघ तोड़ देने की भी भयंकर घोषणा की थी। इसीलिए दुर्योधन भीम से भीतर ही भीतर बहुत डरता था।
अर्जुन तो महान पराक्रमी थे ही, अकेले ही उन्होंने मंत्रियों सहित द्रुपद को पराजित किया था और उन्हें बंदी बनाकर द्रोणाचार्य को सौंपा था, जबकि दुर्योधन समेत सारे कौरव द्रुपद से हार कर भाग निकले थे। उसी प्रकार जब पांडवों के अज्ञातवास के समय कौरवों ने विराट नगर पर धावा बोला तो अकेले अर्जुन ने ही कौरव सेना का संहार कर उसे खदेड़ दिया। दुर्योधन यह सब भली भांति जानता था, क्योंकि वह भुक्त भोगी था। इसीलिए उसके मुख से भीमार्जुन समाह शब्द निकलता है। भीम और अर्जुन उसकी आंखों के सामने काल के समान नाचते रहते हैं। महाराज आगे बताते हैं कि Mahabharat में वीरों की चार श्रेणियां बताई गई हैं: अतिरथी, महारथी, रथी और अर्धरथी। कुछ लोगों के अनुसार अतिरथी और महारथी पर्यायवाची शब्द हैं और एक ही अर्थ की अभिव्यंजना करते हैं। महारथी उसे कहा गया है जो अकेले ही दस हजार धनुर्धारी योद्धाओं से लड़ने की क्षमता रखता है। अतिरथी वह है जो दस हजार से भी अधिक योद्धाओं से अकेले मुठभेड़ ले सकता है। रथी वह है जो एक हजार योद्धाओं से अकेले लड़ ले और अर्धरथी की श्रेणी इससे भी नीचे है। युयुधान का दूसरा नाम सात्यकी है। वे वृष्णिवंशी शिनी कुमार सत्यक के पुत्र हैं। श्री कृष्ण के मतानुसार सात्यकी एक अतिरथी वीर है। भीष्म उन्हें रथ यूथपों का यूथप मानते हैं और बड़ा ही असहनशील तथा निर्भीक समझते हैं। वे एक अक्षौहिणी सेना लेकर युधिष्ठिर के पास आए थे। विराट मत्स्य देश के राजा हैं और उत्तरा के पिता हैं। ये शंख और उत्तम नामक अपने पुत्रों तथा सूर्यदत्त और मदिराक्ष इत्यादि वीरों के साथ एक अक्षौहिणी सेना लेकर Mahabharat युद्ध के लिए आए थे। भीष्म के मतानुसार ये बूढ़े होने पर भी युद्ध में अजेय थे तथा बड़े पराक्रमी और एक महारथी थे। द्रुपद पांचाल देश के राजा हैं। इन्हें गीता में ही महारथी का विशेषण दिया गया है। ये अपने दस पुत्र सत्यजित और धृष्टद्युम्न आदि के सहित एक अक्षौहिणी सेना लेकर आए थे। ये यद्यपि वृद्ध हो चले हैं, तथापि भीष्म इन्हें युद्ध में अजेय मानते हैं और महान पराक्रमी तथा महारथी की संज्ञा देते हैं। धृष्टकेतु शिशुपाल के पुत्र हैं और चेदी देश के राजा। भीष्म के मतानुसार ये बड़े ही वीर और धनुर्धर हैं एवं एक महारथी हैं। ये भी एक अक्षौहिणी सेना लेकर युद्ध में आए थे। चेकितान अंधक वंशीय यादव हैं तथा संजय की दृष्टि से एक महारथी हैं। भीष्म इन्हें बड़े अच्छे रथी मानते हैं। ये भी एक अक्षौहिणी सेना लेकर युधिष्ठिर के पास आए थे। काशीराज भीमसेन के ससुर थे। इन्हें गीता में वीर्यवान का विशेषण दिया गया है। संजय के मतानुसार ये एक महारथी हैं। भीष्म इन्हें शस्त्र चलाने में बड़ा फुर्तीला और शत्रुओं का संहार करने वाला मानते हैं तथा इन्हें साधारण अवस्था में एक रथी की संज्ञा देते हैं। किंतु यह भी कहते हैं कि युद्ध में पराक्रम करते समय ये आठ रथियों के बराबर हो जाते हैं। पुरुजित और कुंती भोज ये दोनों सगे भाई हैं तथा राजा कुंती भोज के पुत्र हैं। कुछ व्याख्याकार पुरुजित कुंती भोज को एक ही व्यक्ति का नाम मानते हैं, पर Mahabharat में हमें पुरुजित और कुंती भोज दोनों के अलग-अलग विवरण प्राप्त होते हैं। कुंती इन दोनों के पिता राजा कुंती भोज द्वारा दत्तक ली गई थीं, अतएव वे इन दोनों की बहन हुई और ये दोनों पांडवों के मामा हुए। कुंती यदुवंशी शूरसेन की पुत्री थी, तब इनका नाम पृथा था। वसुदेव शूरसेन के पुत्र और पृथा के भाई थे। राजा कुंती भोज शूरसेन की बुआ के पुत्र थे। वे संतानहीन थे, इसलिए शूरसेन ने पृथा को राजा कुंती भोज को गोद दे दिया था। तब से पृथा कुंती के नाम से परिचित हुई। पुरुजित भीष्म पितामह की दृष्टि में महाधनुर्धर और अत्यंत बलवान थे। वे पुरुजित को एक अतिरथी मानते थे। भीष्म ने पुरुजित के अन्य जो विशेषण लगाए वे हैं वीर, महेशवास, कृति, निपुण, चित्रयोधी, शक्र तथा रथपुंगवा। पुरुजित के भाई कुंती भोज भी अच्छे योद्धा थे। इन्होंने पांडवों की ओर से अनेक महत्वपूर्ण स्थानों में खड़े होकर युद्ध किया था। ये द्रोणाचार्य के हाथों मारे गए थे। शैव्य शिवी देश के नरेश हैं और युधिष्ठिर के ससुर हैं। दुर्योधन ने इनकी गणना पांडव सेना के महान धनुर्धरों से की थी। गीता में इन्हें नर श्रेष्ठ का विशेषण दिया गया है। युधामन्यु और उत्तमौजा पांचाल देश के राजकुमार थे तथा क्रमशः अर्जुन के बाएं और दाहिने चक्र रक्षक थे। भीष्म उत्तमौजा को अच्छा रथी और युधामन्यु को उत्तम रथी मानते हैं। गीता में युधामन्यु और उत्तमौजा के लिए क्रमशः विक्रांत और वीर्यवान का विशेष विशेषण लगाया गया है। सौभद्र अर्जुन और सुभद्रा के पुत्र हैं।
ये अभिमन्यु के नाम से परिचित हैं। भीष्म पितामह इन्हें रथ यूथपों के यूथों का भी अध्यक्ष मानते हैं तथा युद्ध में इन्हें अर्जुन और श्री कृष्ण की बराबरी का समझते हैं। संजय की दृष्टि में अभिमन्यु वीरता में श्री कृष्ण के समान तथा संयम में महाराज युधिष्ठिर के समान है। द्रौपदी के प्रतिविंध्य सुतसोम, श्रुतकीर्ति, शतानीक तथा श्रुतसेन ये पांचों पुत्र भीष्म की दृष्टि में महारथी हैं। आगे महाराज कौरव सेना के योद्धाओं के नाम तथा परिचय पर विवरण प्रस्तुत कर रहे हैं। महाराज कह रहे हैं, इस प्रकार पांडवों की ओर के विशिष्ट योद्धाओं के नाम गिनाकर दुर्योधन अपनी ओर के वीरों की सूची प्रस्तुत करते हुए कहता है,
अस्माकं तु विशिष्टा ये तान्निबोध द्विजोत्तम। नायका मम सैन्यस्य संज्ञार्थं तान् ब्रवीमि ते।
अर्थात हे द्विजश्रेष्ठ, हमारे पक्ष के भी जो प्रधान हैं उन्हें आप समझ लीजिए। आपकी जानकारी के लिए मैं उनके नाम बतलाता हूँ जो कि मेरी सेना के नेता हैं।
भवान् भीष्मश्च कर्णश्च कृपश्च समितिञ्जयः। अश्वत्थामा विकर्णश्च सौमदत्तिस्तथैव च।
पहले अध्याय का आठवां श्लोक। अर्थात आप पितामह भीष्म, कर्ण और रणविजयी कृपाचार्य तथा वैसे ही अश्वत्थामा, विकर्ण और सोमदत्त का पुत्र भूरिश्रवा। महाराज बता रहे हैं कि दुर्योधन की चाटुकारिता दर्शनीय है। वह भीष्म के भी पहले द्रोणाचार्य का नाम लेता है। भीष्म कौरवों के सेनापति हैं, सभी प्रकार से श्रेष्ठ हैं, अतएव सर्वप्रथम उन्हीं का नाम लिया जाना उचित है। पर द्रोणाचार्य को सर्वाधिक सम्मान द्वारा प्रसन्न करने के लिए दुर्योधन उन्हीं को अपनी सूची में सर्वप्रथम रखता है। भीष्म के पश्चात एवं कृपाचार्य के पहले कर्ण का नाम गिनाकर दुर्योधन ने कर्ण की प्रसन्नता प्राप्त कर ली, किंतु कृपाचार्य का नाम कर्ण के बाद लेने से कहीं कृपाचार्य और आचार्य द्रोण असंतुष्ट ना हो जाएं, इसलिए वह कृपाचार्य के नाम के साथ समितिंजय विशेषण लगा देता है। इससे सभी की संतुष्टि हो जाती है। स्मरणीय है कि द्रोणाचार्य का विवाह कृपाचार्य की बहन कृपी से हुआ था। आगे महाराज बता रहे हैं कि द्रोणाचार्य को भीष्म पितामह रथ यूथपतियों के समुदाय के भी यूथपति मानते हैं। वृद्ध होने पर भी उन्हें नव युवकों से अच्छा समझते हैं और कहते हैं कि वे रणभूमि में एकत्र एवं एकीभूत हुए संपूर्ण देवताओं, गंधर्वों और मनुष्यों को अपने दिव्यास्त्रों द्वारा नष्ट कर सकते हैं। पर द्रोणाचार्य की एक बड़ी दुर्बलता है और वह है अपने पुत्र अश्वत्थामा के प्रति प्रबल आसक्ति। यह आसक्ति ही उनका काल बनती है। पितामह भीष्म का बल तो सर्वविदित है ही। उन्होंने अपने गुरु महापराक्रमी परशुराम को युद्ध में पराजित किया था। काशीराज के यहाँ स्वयंवर से उनकी कन्याओं का जब उन्होंने अपहरण किया था तो अकेले ही हजारों पराक्रमी नरेशों के उन्होंने छक्के छुड़ा दिए थे। कर्ण वैसे तो बड़े वीर हैं, पर कतिपय आनुषंगिक दोषों के कारण उन्हें कई लोग नहीं चाहते। भीष्म पितामह कर्ण से चिढ़े हुए हैं और उनके संबंध में मत प्रकट करते हुए दुर्योधन से कहते हैं, राजन, यह जो तुम्हारा प्रिय सखा कर्ण है, जो तुम्हें पांडवों के साथ युद्ध के लिए सदा उत्साहित करता रहता है और रण क्षेत्र में सदा अपनी क्रूरता का परिचय देता है, बड़ा ही कटुभाषी, आत्मप्रशंसी और नीच है। यह कर्ण तुम्हारा मंत्री, नेता और बंधु बना हुआ है। यह अभिमानी तो है ही, तुम्हारा आश्रय पाकर बहुत ऊंचे चढ़ गया है। यह कर्ण युद्ध भूमि में ना तो अतिरथी है और ना रथी ही कहलाने के योग्य है, क्योंकि यह मूर्ख अपने सहज कवच तथा दिव्य कुंडलों से हीन हो चुका है। यह दूसरों के प्रति सदा घृणा का भाव रखता है। मेरी दृष्टि में यह कर्ण तो अर्धरथी है। यह सुनकर आचार्य द्रोण भी कह उठते हैं, आप जैसा कहते हैं बिल्कुल ठीक है। आपका यह मत कदापि मिथ्या नहीं है। यह प्रत्येक युद्ध में घमंड तो बहुत दिखाता है, पर वहां से भागता ही देखा जाता है। कर्ण दयालु और प्रमादी है, इसलिए मेरी राय में भी यह अर्धरथी ही है। कृपाचार्य को भीष्म रथ यूथपतियों के भी यूथपति मानते हैं तथा कार्तिकेय की भांति उन्हें अजेय समझते हैं। अश्वत्थामा द्रोणाचार्य के पुत्र हैं। दुर्योधन नवयुवकों में सर्वप्रथम स्थान इन्हीं को देता है और इस प्रकार द्रोण का स्नेह अपनी ओर खींचता है। पितामह भीष्म अश्वत्थामा की प्रशंसा तो करते हैं, पर उनका एक बड़ा दोष भी बताते हैं। वे कहते हैं, महाधनुर्धर द्रोण पुत्र अश्वत्थामा तो सभी धनुर्धरों से बढ़कर हैं। वह युद्ध में विचित्र ढंग से शत्रुओं का सामना करने वाला सुदृढ़, अस्त्रों से संपन्न तथा महारथी है। वह चाहे तो तीनों लोगों को दग्ध कर सकता है, किंतु उसमें एक ही बहुत बड़ा दोष है, जिससे मैं इसे ना तो अतिरथी मानता हूँ और ना रथी ही। इस ब्राह्मण को अपना जीवन बहुत प्रिय है, अतः यह सदा दीर्घायु बना रहना चाहता है, यही इसका दोष है। विकर्ण धृतराष्ट्र के पुत्र हैं। धृतराष्ट्र के ग्यारह महारथी पुत्रों में इन्हें भी एक गिना जाता है। कुरुवंशीय सोमदत्त के पुत्र भूरिश्रवा भीष्म की दृष्टि में महाधनुर्धर और अस्त्र विद्या के पंडित हैं। वह रथियों के यूथपतियों के भी यूथपति हैं। ये एक अक्षौहिणी सेना लेकर दुर्योधन की सहायता में आए थे। गीता की किसी किसी प्रति में तथैव च के बदले जयद्रथ पाठ आया है। जयद्रथ सिंधु देश का राजा है और दुर्योधन की बहन दुश्शला का पति है। भीष्म पितामह इसे बड़ा पराक्रमी तथा रथी योद्धाओं में श्रेष्ठ कहते हैं। साथ ही इसे दो रथियों के बराबर भी मानते हैं। प्रथम अध्याय के नवें श्लोक में
अन्ये च बहवः शूरा मदर्थे त्यक्तजीविताः। नानाशस्त्रप्रहरणाः सर्वे युद्धविशारदाः।
अर्थात इनके सिवाय अन्य भी बहुत से शूरवीर हैं जिन्होंने मेरे लिए अपने प्राणों को त्याग दिया है। ये सभी नाना प्रकार के शस्त्र अस्त्रों को धारण करने वाले तथा युद्ध विद्या में निपुण हैं। महाराज बता रहे हैं कि दुर्योधन का भाव यह है कि अब और कहाँ तक गिनाऊं, अन्य बहुत से शूरवीर योद्धा हैं जो मेरे लिए प्राणों का मोह छोड़ बैठे हैं। इससे ध्वनित होता है कि आचार्य द्रोण भी दुर्योधन के लिए उसी प्रकार अपने प्राणों की बाजी लगा दें। दुर्योधन अपनी तरफ के थोड़े से ही योद्धाओं के नाम गिनाता है, जिससे द्रोणाचार्य को उसके प्रति सहानुभूति हो। कहाँ पांडवों की ओर एक से एक बढ़कर योद्धा और कहाँ दुर्योधन की ओर इतने कम लोग। इस मनोवैज्ञानिक चित्रण द्वारा दुर्योधन अपनी ओर आचार्य द्रोण की सहानुभूति खींचना चाहता है। महाराज बता रहे हैं कि तात्पर्य यह है कि भले ही कौरवों की ओर ग्यारह अक्षौहिणी सेना हो, पर विशिष्ट वीर तो संख्या में पांडव सेना की तुलना में कम है। फिर दुर्योधन के मन में तुरंत यह भी आशंका होती है कि कहीं उपर्युक्त उक्ति को आचार्य द्रोण उसके मानसिक भय का बहिर्प्रकाश न समझ लें। अतएव वह कहता है, गुरुदेव, और भी बहुत से शूरवीर हैं जो मेरे लिए प्राण त्याग कर बैठे हैं और विधि की विडंबना कैसी है, दुर्योधन की बात सत्य होती है। अपनी ओर के सेना नायकों के लिए त्यक्त जीविता कहकर उसने सबके नाश की मानो पूर्व सूचना दे दी। आशा है आज का यह प्रवचन आपको अच्छा लगा होगा। आगे आने वाले समय में भी हम इसको क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत करेंगे। अतः आपसे निवेदन है कि devakshar को सब्सक्राइब करें और मित्रों के साथ शेयर करें और देखते रहें devakshar के वीडियोस को। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।